सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल। मैं आपका रेडियो दोस्त भारत सोपोरी आज कुछ जानकारी लेके आया हूं संडे के शो के बारे में। आज मुझे ऐसा लगा कि मुझे आप लोगों से बात करनी चाहिए और आपको अवगत कराना चाहिए कि अगले संडे का जो शो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। कई बातें आपसे साझा करनी बहुत ज़रूरी है और मैंने सोचा कि आज शुक्रवार है और कल नहीं परसों हमारा यूजुअल संडे शो है शाम के पाँच बजे, और उस शो के बारे में मैं कुछ आपको जानकारी देने आया हूं आज। और साथ में हमने RADIO VITASTA पर कुछ नए प्रोग्राम्स शुरू किए हैं और करने वाले हैं, उसके बारे में आपको जानकारी देने आया हूं। और आज मुझे ख्याल आया कि मुझे आपसे बात करनी चाहिए ताकि आप लोग हमारे संडे के शो में जुड़ जाएं। और इसलिए क्योंकि संडे वाला शो बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही जानकारी उससे आप सबको मिल सकती है, इसलिए मैं आपके साथ इस समय बात करने आया हूं। हमारे साथ भारत जी जुड़े हैं कनाडा से। भारत जी, आपका स्वागत और इस अपडेट में। और मुझे बहुत खुशी होती है कि जब आप लोग जुड़ते हैं हमारे साथ और हमारे साथ शोज़ में रहते हैं। तो आपको मैं सबसे पहले ये जानकारी दूं कि जो संडे को 6 जून को जो 5 बजे शाम को हम RADIO VITASTA Facebook PAGE पे शो करेंगे, उसमें हमारे जो मेहमान हैं वो होंगे doctor RAMESH MISHRA ji. Doctor RAMESH MISHRA ji एक ऐसे व्यक्ति है जो जानकारी का एक भंडार है, जो संगीत को जीते हैं, संगीत के साथ 24 घंटे अपने बिताते हैं और सारी जिंदगी उन्होंने संगीत के साथ ही बिताई है। आइए मैं थोड़ा सा आपका विवरण देता हूं। जब हम कोई भी संगीत की महफिल देखते हैं, उसमें जो म्यूजिक अरेंज करते हैं, जो म्यूजिशियंस होते हैं, वो बहुत बड़ा रोल निभाते हैं। और डॉक्टर RAMESH MISHRA ji हमसे दिल्ली से जुड़ेंगे और उन्होंने पूरी जिंदगी बॉलीवुड में संगीत देने में गुजारी है।
प्रोग्राम की शुरुआत में हम आपको उनके बारे में एक तीन मिनट का एक इंट्रोडक्शन देंगे, जिसमें इंट्रोडक्टरी वीडियो हम आपको दिखाएंगे, जिसमें आप देख पाएंगे कि उन्होंने किन किन लोगों के साथ काम किया है। वो एक Musician है, वो Orchestrator है, Orchestrator है और म्यूजिक अरेंजर है, म्यूजिक Director है और गायक भी है। पर हमारी कोशिश इस शो में ये रहेगी कि हम उनसे संगीत की बारीकियों को जानें, कुछ ऐसे प्रश्न करें जो हर एक व्यक्ति के लिए लाभदायक हो सकती है जो संगीत के साथ जुड़ा है, चाहे वो गायक है, चाहे वो गायिका है, चाहे वो संगीत का कोई भी वाद्य बजाता हो। क्योंकि डॉक्टर RAMESH MISHRA गिटार बजाते हैं, एकॉर्डियन बजाते हैं और इनका पूरा परिवार संगीत के साथ जुड़ा है। मैं खासकर उन लोगों के लिए आज ये जानकारी देने आया हूं कि संडे को वो जरूर अपनी जिज्ञासा, अपने सवालों के साथ जरूर आएं और खास करके वो जो या तो गायक है या गायिका है या संगीत के साथ जिनका सरोकार है, संगीत को किस तरीके से शीर्ष तक पहुंचा सकते हैं उसके बारे में वो अपने जो क्वेश्चंस है, जो बातें है, वो जरूर अपने नोटबुक पे नोट करें और जब शो होगा तब हमें पूछ सकते हैं। या आप मेरे व्हाट्सएप पर भी कुछ ऐसे सवालात हैं जो शो में पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल होगा, जिसके लिए समय चाहिए होगा, वो मेरे व्हाट्सएप पे भी आप भेज सकते हैं ताकि मैं उन सवालों को अपनी जगह पर नोट करूं। जब हमारे मेहमान संडे को 6 जून को हमारे साथ होंगे तो मैं वो प्रश्न उनसे करूं। मैं आप लोगों को ये बताऊं कि डॉक्टर RAMESH MISHRA ji ने पूरी जिंदगी म्यूजिक अरेंज करने में, म्यूजिक देने में लगाई है। उन्होंने काम किया है अभिजीत जी के साथ, कविता कृष्णमूर्ति के साथ, कुमार सानू जी के साथ, अमित कुमार जी के साथ, उषा उत्तुफ के साथ, अनु मलिक के साथ, इस्माइल दरबार के साथ और बहुत सारे लोग जो इस समय अगर मैं नाम लूं तो पूरी बॉलीवुड को मुझे गिनना पड़ेगा। जो दिग्गज हमारे संगीतकार है उनके साथ भी उन्होंने काम किया। अगर वो कोई भी यात्रा कर रहे हो या कहीं पर भी है और अगर उनको संगीत की धुन सुनाई देती है तो अगर वहां पर दस इंस्ट्रूमेंट बज रहे हैं, उनकी क्षमता है कि वो उन दस इंस्ट्रूमेंट्स को अलग अलग से उस एक ध्वनि में सुन सकते हैं और जहाँ पर भी अगर कोई कमी है उस कमी को वो बता सकते हैं। तो इसलिए मैं आज आप सबके लिए आया हूँ ये बताने के लिए कि जो हमारा संडे का शो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, खास करके उनके लिए जो संगीत को जीते हैं। संगीत की जितनी भी शंकाएँ हैं वो शंकाएँ आप दूर कर सकते हैं डॉक्टर RAMESH MISHRA ji से। हम उनसे गाने के भी रिक्वेस्ट करेंगे, अनुरोध करेंगे, पर ज्यादातर मेरी कोशिश होगी कि मैं उनसे उन सवालों का जवाब लूँ जो आम तौर पर ऐसे लोगों के साथ मौका नहीं मिलता है, बात करने का मौका नहीं मिलता, उन सवालों का जवाब लेने का मौका नहीं मिलता। तो मैं कोशिश करूँगा कि आपकी जो संगीत यात्रा है उसको मैं सुगम बना सकूँ, उसको मैं सही दिशा में आपके लिए कुछ ऐसे सवालों का जवाब मांग लूँ हमारे मेहमान से, और उसके साथ आपकी जो संगीत यात्रा है वो बहुत अच्छे से और अच्छे दिशा में जाए। तो इसके लिए मैं धन्यवाद करूँगा दिल्ली से ही श्री राहुल टंडन जी का, जिन्होंने ये शो अरेंज किया। मुझे और RADIO VITASTA टीम को डॉक्टर RAMESH MISHRA ji के साथ मिलवाया, हमने उनके साथ वार्तालाप की और ये दिन यानी 6 जून हमने सुनिश्चित किया कि शाम को 5 बजे RADIO VITASTA के Facebook Page पर जो LIVE show होगा उसमें हमारे साथ मेहमान जुड़ेंगे डॉक्टर RAMESH MISHRA। डॉक्टर RAMESH MISHRA पिछले 40 साल से एक दिल्ली में सरगम स्टार ग्रुप के नाम से एक संगीत ग्रुप भी चलाते हैं, जहाँ पर वो बच्चों को शिक्षा देते हैं। ऑनलाइन भी, अब क्योंकि महामारी का समय है, कोविड का समय है, तो इस समय भी वो ऑनलाइन शिक्षा उनको देते हैं जो संगीत को अपना करियर बनाना चाहते हैं। उनके टीम में बहुत अच्छे कलाकार हैं जो हमारे शो में 6 जून को जो हमारे शो में बीच-बीच में अपनी प्रस्तुति गायन के रूप में दे देंगे। तो ये शो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, जिसमें हम बातचीत करेंगे डॉक्टर RAMESH MISHRA ji के साथ और उनके टीम के जो सदस्य हैं जो पिछले 40 साल से उनके साथ जुड़े हैं, वो परफॉर्म करेंगे और वो गाएँगे आप सबके लिए, आप सबको एंटरटेन करने के लिए। तो मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि आप अपने दोस्तों को, आप ज़रूर ये बताइए कि जो संडे का live show radio Vitasta Facebook page पर है वो उसके साथ जुड़े और उसका लाभ उठाएं। जो भी आपके प्रश्न है वो आप हमारे कमेंट्स में लिख सकते हैं या आप एडवांस में मुझे मेरे व्हाट्सएप पे भेज सकते हैं ताकि मैं उनको नोट कर सकूं। क्योंकि कमेंट्स जब ज़्यादा आते हैं तो कई बार कोई कमेंट मिस भी हो जाता है और इस वजह से कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिस ना हो जाए तो आपसे अनुरोध है कि अगर आप मुझे व्हाट्सएप पे भेज सकते हैं या radiovitasta at Gmail dot com पर आप उस प्रश्न को मुझे मेल कर सकते हैं। ये तो थी जानकारी हमारे 6 जून 2021 को यानी रविवार के श-, LIVE SHOW को जो शाम के 5 बजे RADIO VITASTA Facebook page पर होगा मेरे साथ। मैं कोशिश करूंगा कि आपके उम्मीदों पर हमेशा खरा उतरूं। उसके बावजूद भी मैं बहुत सारी, अ, गलतियां भी करता हूं और कमियां भी रखता हूं, पर मैं कोशिश करता हूं कि अगले शो में और वो गलती दोबारा रिपीट ना हो। आप सबका आशीर्वाद, आपका साथ मुझे चाहिए और तभी हम आपके दिलों तक अपनी बात पहुंचा सकेंगे। हमारा ये LIVE SHOW करने का मूल मंत्र शुरू से ही रहा है कि आपको RADIO VITASTA के बारे में जानकारी मिले। RADIO VITASTA हम सफर जिंदगी का एक ऐसा वेब एंड इंटरनेट रेडियो है जो पूरे विश्व में सुना जाता है। उसमें हम कोशिश करते हैं कि आपके लिए अलग-अलग प्रोग्राम्स लेके आएं जो आप अपना काम करते हुए भी, अ, मोबाइल का ऐप डाउनलोड करके रेडियो को सुन सकते हैं। आप पढ़ाई कर सकते हैं तो रेडियो सुन सकते हैं, आप किचन का काम कर सकते हैं तो रेडियो सुन सकते हैं। तो आप कोई भी काम करें, आप अपने मोबाइल को ऑन रख लीजिए तो वो RADIO VITASTA के जो प्रोग्राम है वो आप तक पहुंचाएंगे हम और आप सुनेंगे और अपना काम भी करते रहेंगे। हमारी कोशिश है कि हम आपकी जिंदगी का हमसफर बने। यहां पर मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि, अ, हमारा जो प्रसारण है वो हर दिन सुबह 7 बजे शुरू होता है और रात के 11 बजे बंद हो जाता है। मुझे आशा है कि बहुत जल्दी ही हम इसको अपग्रेड करके 24/7 चलाएंगे, पर अभी फिलहाल 7 बजे से लेके रात के 11 बजे तक चलता है। आसान तरीका है रेडियो सुनने का कि आप प्ले स्टोर में जाइए और आप RADIO VITASTA का ऐप डाउनलोड करें जो केवल 9 एमबी का है और आप RADIO VITASTA को निरंतर सुन सकते हैं। या अगर आप iOS device use करते हैं तो हमारे जो लिंक iOS devices के लिए वो हमारे पेज पर दिए हुए हैं और जब ये लाइव सेशन एंड होगा तो इसके ऊपर भी वो जानकारी आपको मिल सकती है या पुराने हमारे LIVE SHOWS पे जानकारी मिल सकती है। आपकी जानकारी के लिए मैं कहूं कि उसका जो लिंक है वो सिंपल है, वो है veyth dot radio one two three four five dot com. ये iOS devices के लिए लिंक है जहां से हम रेडियो को सुन सकते हैं। या एक और लिंक है online radios dot in slash Vitasta.
और भी कई लिंक है जो आपको हमारे Facebook Page से मिल सकते हैं। आप हमारा Facebook Page लाइक करें, वहां से आपको पूरी जानकारी मिलेगी और पूरे जो RADIO VITASTA की गतिविधियां हैं उसके बारे में आपको जानकारी मिलती रहेगी। और रेडियो पे हमने एक नया कार्यक्रम शुरू किया है, हौसले की उड़ान। ये पॉजिटिव रेडियो स्टोरीज है जो हमने इस बृहस्पतिवार से शुरू किया। इसको पेश कर रही हैं मखमली आवाज आरजे रेखा प्रसाद। ये पॉजिटिव स्टोरीज आपकी जिंदगी के साथ बहुत मायने रखती है, आपके जिंदगी में ये बहुत सारा बदलाव लेके आएंगे। बहुत खूबसूरत आवाज है, जब आप उस आवाज से उनका संदेश सुनेंगे RADIO VITASTA पर, तो मुझे पूरी आशा है कि आप उसको अपने जीवन में उतारेंगे, आपकी जिंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी। और पहला पहली जो पॉजिटिव स्टोरी हमने बृहस्पतिवार को ऑन एयर कर दी सुबह नौ बजे और रात के दस बजे। और ये जो पॉजिटिव स्टोरीज है इसको हम पुनः इसका प्रसारण करेंगे रविवार को उसी समय सुबह नौ बजे और रात के दस बजे। तो एक स्टोरी एक दिन में दो बार चलेगी बृहस्पतिवार को, और वही दो बार चलेगी रविवार को। और अगले बृहस्पतिवार को एक नई कहानी, एक नई स्टोरी आपके लिए हम पेश करेंगे, जो पेश करेंगे आरजे रेखा प्रसाद। हर बृहस्पतिवार सुबह नौ बजे और रात के दस बजे, और वो पुनः प्रसारण उसका अगले रविवार को होगा, जो उसी समय सुबह नौ बजे और रात के दस बजे होगा। इसके साथ साथ हम कुछ और प्रोग्राम्स भी जल्दी ही RADIO VITASTA पर ब्रॉडकास्ट करेंगे, जिसमें पंजाबी में और डोगरी में भी हम प्रोग्राम प्रसारित करेंगे। तो आप सब लोगों का प्यार RADIO VITASTA के लिए होना चाहिए और हमारी जो मेहनत है, हमारी जो कोशिश है, उसकी सराहना करने के लिए आप जरूर हमारे LIVE शोज के साथ जुड़िए और साथ में RADIO VITASTA को सुनना ना भूलें। हमारी मेहनत तभी सफल होगी जब आप RADIO VITASTA के प्रोग्राम्स को सुनेंगे। एक बार फिर कहूंगा, सिंपल तरीका है, आप प्ले स्टोर में जाइए, RADIO VITASTA का ऐप डाउनलोड कर दीजिए और आप RADIO VITASTA को सुन सकते हैं। हमारी RADIO VITASTA पर बहुत सारी आवाजें आपको सुनाई देंगी, जैसे खास करके हमारे रेडियो की पहचान रमेश मरहटा जी की आवाज, जो एक कार्यक्रम सुहाना सफर चलता है सुबह साढ़े आठ बजे, दिन में पांच बजे और रात के साढ़े नौ बजे।
अगर आप एक बार यह कार्यक्रम सुनेंगे, और मुझे पूरी आशा है कि आप जरूर इस कार्यक्रम को हमेशा RADIO VITASTA पर सुनते रहेंगे। जितने लोग हमसे जुड़े हैं उन सबका स्वागत। और प्यारेलाल सप्रू जी नमस्कार। और साथ में गिरजा रैना जी कह रही हैं वितस्ता का विकास, वितस्ता का विकास पब्लिक के साथ। जी गिरजा रैना जी, आप हमसे हमेशा जुड़ते हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ बीना देसाई जी जुड़ी हैं, best wishes for six June programme, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बीना जी, इस कार्यक्रम में हम बहुत सारे सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे और मुझे आशा है कि आप सब लोग हमारे साथ जुड़ेंगे। बिमला पंडिता जी कह रही हैं ओके ब्रदर। और साथ में अचल शर्मा जी हमसे जुड़े हैं, नमस्कार श्री भारत सोपोरी जी, नमस्कार अचल जी, आपका आशीर्वाद हम सब पे बना रहे। शरद नमस्कार, हमसे जुड़े हैं। शरद, आपको भी मैं कहूंगा कि आप इस शो में जरूर जुड़िए। अगर आपका कोई प्रश्न होगा तो वो मुझे भेजें या शो के दौरान आप पूछ सकते हैं। हमारे साथ रेखा प्रसाद जुड़ी हैं दिल्ली से, और रेखा प्रसाद ही हमारी RADIO VITASTA पर जो नया कार्यक्रम हौसले की उड़ान है वो पेश करती हैं RADIO VITASTA पर, जो बृहस्पतिवार सुबह नौ बजे आप सुन सकते हैं और रात के दस बजे। यह पॉजिटिव स्टोरीज की एक श्रृंखला है जो हमने इस बृहस्पतिवार से शुरू की है। अगली जो नई स्टोरी, नई पॉजिटिव स्टोरी वो अगले बृहस्पतिवार को आएगी, पर जो हमने इस बृहस्पतिवार को चलाएगी वो रविवार को पुनः प्रसारित होगी। और जो स्टोरी है उसका शीर्षक है आ, जिंदगी में खुश कैसे रहें। और साथ में हमारे साथ कमल भारद्वाज जी जुड़े हैं, एक बहुत ही बेहतरीन गायक है अंबाला के। और कमल जी आपका स्वागत, और आप जरूर जुड़िएगा हमारे शो में 6 जून 2021 शाम को 5 बजे। मैं आपका इंतजार करता रहूंगा। इसके साथ ही आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आप खुश रहें। नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।